Hello guys, good morning, this is Umang Sharma from aapka sahpathi। Friends, आज के सेशन में हम करेंगे accounting for partnership basic concepts NCERT की बुक से क्वेश्चन नंबर 42। हमारे मॉर्निंग सेशंस में हम NCERT की डेली एक वीडियो लेकर आते हैं और जो हमारे इवनिंग सेशंस चल रहे हैं उनमें हम टीएस ग्रेवाल की बुक को फॉलो कर रहे हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि एग्जाम्स बहुत पास हैं, एक बार किसी NCERT के अलावा किसी और बुक के भी क्वेश्चंस देखना चाहते हैं तो आप टीएस ग्रेवाल की शाम को डेली एक वीडियो आता है। आ, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होता, मतलब आ, मुझे लगता है 10 से 12 मिनट का होता है, तो अगर आप चाहें तो एक बार वो वीडियोस भी देख सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं 42 नंबर के साथ। ये पास्ट एडजस्टमेंट वाले जो क्वेश्चंस हैं ना, ये बहुत ही इजी हैं। मतलब मुझे नहीं पता कि आप लोग इनके लिए इतना परेशान क्यों होते हैं कि मैम समझ नहीं आते, समझ नहीं आते, तो बहुत ईजी होते हैं। चलो देखते हैं एक बार। Mohan, Vijay and Anil are partners. The balance of their capital account being rupees 30,000, 25,000 और 20,000. Uh, in arriving at these figures, the profit of for the year ended March 31st, 2007 amounting to rupees 24,000 had been credited to partners in the proposition, uh, in the proposition in which they shared profit during the, uh, the year with drawing Mohan, Vijay and Anil were rupees 5,000, 4,000 और 3,000. ठीक है, हम लोगों को बेसिकली ये है कि दो पॉइंट जो नीचे दिए गए हैं, पॉइंट नंबर ए और पॉइंट नंबर बी, ये क्या है, एक हम इनको इनकी एंट्री करना भूल गए हैं, गलती से हम इनको नहीं कर पाए। Interest on Capital दिया हुआ है आपको 10% पर एनम के हिसाब से वाज not charge, आपने चार्ज ही नहीं किया। उसके बाद में interest on drawing Mohan 250, Vijay 200 और Anil 150 was not recorded in the books, इसको आपने बुक्स में रिकॉर्ड ही नहीं किया। सेम Hindi मीडियम, मतलब मैंने हिंदी का वो क्वेश्चन भी लिखा हुआ है, सेम है, तो आप लोग हिंदी वाले बच्चे यहाँ से देख सकते हैं। अच्छा एक चीज़ और, आप देख रहे हो इंग्लिश में आंसर कुछ और दिया हुआ है और हिंदी में आंसर कुछ और दिया है, तो अगर आप लोग आंसर्स मैच करना चाहते हैं तो मतलब ऐसा नहीं है कि सारे, लेकिन मोस्टली जितने भी आंसर्स हैं वो Hindi मीडियम वाली बुक में सही दिए हुए हैं, तो आप लोग एक बार अगर आंसर मैच करना चाहते हैं तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अब जबकि आप Interest on Capital और Interest on Drawing दोनों ही लिखना भूल गए हो, और Interest on Capital के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये हम मतलब बार-बार कहते हैं कि जब भी हमें Interest on Capital निकालना पड़ता है, निकालना होता है, तब हमें ओपनिंग Capital की ज़रूरत होती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ओपनिंग Capital दिया ही नहीं है, ये क्या है, ये क्लोजिंग Capital दिया हुआ है। अब आप पूछोगे कि कैसे पता चला कि ये क्लोजिंग Capital है, ये इसलिए हमें पता चला क्योंकि डेट लिखी हुई है thirty March thirty first two thousand seven, तो हम समझ जाएंगे कि ये क्लोजिंग Capital है, ओपनिंग Capital नहीं है। मतलब ऐसा स्पेशली मेंशन नहीं किया, लेकिन मुझे लगता है कि अब हम क्वेश्चन नंबर 42 पर पहुंच गए तो इतना तो हमें समझ आना चाहिए।
तो ओपनिंग Capital निकाल लेंगे, वो बहुत आसान होता है ओपनिंग Capital निकालना। पहले हम यहाँ लिख लेते हैं इनकी क्लोजिंग Capital। क्लोजिंग Capital, आ, नाम क्या दिए हुए हैं इनके, Mohan, Vijay और Anil. तो Mohan को मैं एम से दिखा देती हूँ, Vijay और Anil. Mohan की जो Capital, क्लोजिंग Capital दी हुई है वो दी है 30,000, Vijay की क्लोजिंग Capital दी हुई है 25,000 और Anil की क्लोजिंग Capital दी हुई है 20,000। अब आपको पता ही है कि जब हम ओपनिंग Capital निकालते हैं तो हम ड्राइंग को प्लस कर देते हैं, तो प्लस ड्राइंग, क्योंकि वैसे नॉर्मली क्या होता है, ड्राइंग हमेशा माइनस होता है और प्रॉफिट हमेशा प्लस होता है, बट इस केस में उल्टा होता है। तो इनकी ड्राइंग हमें दी हुई है 5,000, 4,000 और 3,000। तो यहाँ लिखो 5,000, 4,000 और 3,000। ये ड्राइंग हम इनके क्लोजिंग Capital में प्लस कर देंगे। इसके बाद में हमें 24,000 का प्रॉफिट भी हुआ है, ट्वेंटी लिखा हुआ है ना 24,000 का प्रॉफिट, लेकिन हमें ये नहीं बताया कि किस पार्टनर को कितना प्रॉफिट हुआ है, मतलब इस 24,000 में किस पार्टनर का कितना रेशियो है। जब भी ऐसा हो कि आपको कोई, अ, पर्टिकुलर ये ना बताया जाए, रेशियो ना दिया जाए, तो आप हमेशा इक्वली डिवाइड कर दो। तो लेस करेंगे प्रॉफिट, और जब आप 24,000 को ती-, बांटोगे मतलब तीनों में, तो ये आएगा आपका आठ आठ हजार रुपए। 8,000 इसका, 8,000 इसका और 8,000 इसका। ठीक है, अब इनके कैलकुलेशन कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो आप 30,000 और 5,000 को प्लस करोगे तो 35,000 और 35,000 में से 8,000 माइनस करोगे तो ये आएगा 27,000। ऐसे ही आप 25,000 और 4,000 को प्लस करोगे और उसमें से 8,000 माइनस करोगे तो ये आपका आएगा 21,000। सेम ऐसे ही 20,000 और 3,000 को प्लस करोगे तो 23,000, 23,000 में से 8,000 माइनस करोगे तो 15,000। अब क्या करेंगे, ये इनका क्या निकल कर आ गया, ये इनकी ओपनिंग Capital निकल कर आ गई। मैं यहाँ लिख देती हूँ ओपनिंग Capital निकल के आ गए। अब ओपनिंग Capital हमने क्यों निकाली है, हमें क्योंकि हमें Interest on Capital निकालना है, तो हम यहाँ निकालेंगे Interest on Capital। Interest on Capital अब देखो पहले से दिया हुआ है कि Interest on Capital जो है वो हमें 10% के हिसाब से निकालना है, ये दिया हुआ है ना फर्स्ट पॉइंट में। तो इसका हम आप 27,000 का आप 10% निकालोगे तो 2,700 निकल कर आएगा। 21,000 का यानी 21,000 का 10% निकालोगे तो 2,100 निकल कर आएगा। 15,000 का 10% निकालोगे तो 1,500 निकल कर आएगा। अब क्या करो आप, साथ में इनमें Interest on Drawing भी निकालना है। देखो बी पॉइंट में दिया हुआ है Interest on Drawing दिया हुआ है इनका 250, 200 और 150। तो Interest on Drawing हम इसमें से लेस कर देंगे, minus Interest on Drawing, interest तो आपको माइनस करनी पड़ेगी। तो ये 250, इधर 200 और लास्ट वाले की कितनी दी हुई है, अ, 150। ओके, इसकी 150 लेस कर दो तो इसका निकल कर आएगा 2450, इसका निकल कर आएगा 1900, 1900 और इसका निकल कर आएगा 1350, 1350। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो अमाउंट निकल कर आया ये partners के अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए था, है ना। यही तो मतलब हुआ कि या, कौन है ये, नाम क्या है, Mohan, Vijay और Anil के अकाउंट में इतना इतना पैसा इनके अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए था। तो ये इनका रियल क्रेडिट है। रियल क्रेडिट को हम आर सी से दिखाते हैं, ठीक है। ये रियल क्रेडिट हो गया इन तीनों partners का। लेकिन गलती क्या हो गई है अब हमसे, हमने तीनों को इक्वल कर दिया, गलती से हमने तीनों के अकाउंट में इक्वल अमाउंट क्रेडिट कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, आप इन तीनों को प्लस करो। जब आप twenty, अ, two four five zero, one nine double zero और वन थ्री फाइव जीरो को प्लस करोगे तो ये निकल कर आएगा 5700। अब इसको one is to one is to one के रेशियो में बांट दो। One is to one is to one के रेशियो में क्यों बांट रहे हैं, दिया नहीं हुआ है, लेकिन क्योंकि जब कुछ भी रेशियो हमें नहीं दिया होता तो हम ये मान के चलते हैं कि तीनों को बराबर देंगे। तो one is to one is to one, जब आप 5700 को one is to one is to one के रेशियो में बांटोगे तो ये आएगा 1900, ये भी आएगा 1900 और ये भी आएगा 1900। ये तो आपका रियल क्रेडिट था और ये आपका रॉन्गली क्रेडिट था, मतलब आपने कर ये दिया, होना ये चाहिए था। समझ में आया? ये आपका राइट क्रेडिट है और ये आपका रॉन्गली क्रेडिट है। अब हम क्या करेंगे, एक चार्ट बनाते हैं यहाँ पे। देखो बहुत ही सिंपल है, यहाँ लिखो नेम, यहाँ पे लिखो आप रियल क्रेडिट। मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ लेकिन आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये है रॉन्गली क्रेडिट और ये डेबिट और ये क्रेडिट। अब नाम क्या क्या है इनके, आ, मैं नाम फिर से भूल गई, क्या नाम है इनके, Mohan, Vijay और Anil. ठीक है, Mohan, Vijay और Anil. Mohan का रियल क्रेडिट कितना निकल कर आया है, 2450, और Vijay का रियल क्रेडिट 1900, ये जो अभी यहाँ निकल कर आया है ये, और Anil का 1350, 1350। ये इनके रियल क्रेडिट्स हैं। रॉन्गली क्रेडिट्स क्या है, 1900, 1900 और 1900। अब आप खुद ही देखो, Mohan को इतने रुपए इसके अकाउंट में क्रेडिट होने चाहिए थे, लेकिन हुए केवल 1900। अगर इसका मतलब क्या है कि इसके अकाउंट में कम क्रेडिट हुआ है, इसका मतलब हमें इसे और देने पड़ेंगे पैसे। तो कितने पैसे और देने पड़ेंगे, 550, साढ़े पाँच सौ रुपये इसको और दे दो तो अकाउंट बिल्कुल सही हो जाएगा। Vijay के केस में क्या हुआ, इसे रॉन्गली क्रेडिट मतलब सही मिलने भी 1900 चाहिए थे, मिले गलती जो रॉन्गली क्रेडिट हुए वो भी 1900 हुए, तो इसके में कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन Anil के में क्या हुआ, इसको मिलने चाहिए थे केवल 1350, लेकिन इसे मिल गए 1900, इसे ज्यादा मिल गए। अगर किसी से ज्यादा मिल गए हैं तो उससे वापस लेना पड़ेगा, तो इसका मतलब इसका अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे। तो ये जब आप इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये 550 आएगा। अब आप क्या करो, इसकी सिंपल सी एक एंट्री पास कर दो, जैसे जर्नल एंट्री करते हैं, Anil, Anil's capital account debit to Mohan, Mohan's capital, ये 550 और इसका भी 550। समझ में आया? होप आपको समझ आया होगा। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, क्योंकि यहाँ पे हमें ओपनिंग Capital नहीं दिया था इसलिए एक स्टेप बढ़ गया कि हमें पहले ओपनिंग Capital निकालना पड़ा। अगर दिया होता तो हमें ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, सीधे Interest on Capital निकालते, Interest on Drawing निकालते और मतलब ये चार्ट बना देते और एंट्री कर देते, हो जाता। ठीक है, चलो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 42। नेक्स्ट सेशन में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 43। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो, तभी दिन में जो 2 से 3 वीडियोस आती है वो आपको मिल पाएंगी। Bye bye, thank you so much.